नवश्कार स्वागत हैं आपका एंटीवी टाइम्स में मैं हूँ कपिल चली रुख करते हैं तमाम खबरों की और इंदोर के जुनी इंदोर थाना शेत्र में एक युवक का रक्त और अंजित शाव मिलने से संसनी फैल गई मौके पर पहुची पुलिस ने युवक की शिनाक्त चोटे लाल और फुराजु निवासी खंडवा के रूप में की है मौके पुलिस ने जाच में शाव पर चोट के निशान वहाद बंदी होने की वज़ा से हत्या की आशंग का जटाई है हत्या की गई है फिलहाल पुलिस ने शाव को पोस्ट मार्टम के लिए एमवास पताल भेजवाया वह आरोपियों के तलाश की जा रही है आलू मंडी में हमाली करता था और वहीं रहता था इसमें प्रारंभी जायंट में उसके पींट पे और अन्नी स्थानों में चोट है और शर्ट बगरा नहीं पेना हुआ है उसके हाथ बांदे थे इसलिए तो यह संबधा उसकी आरोपिदारा मार्पिट करने के बाद खुले में पढ़े होने से ही मरक्ति होना प्रतित हो रही है इस पें जानकारी मिली है कि ममता भाई से इसके कुछ संबंध है ममता भाई और इनकी बात हुए इसके लेके ममता के जो भाई है राजे श्याम और उ इन दौर से आशीज जादोन की रिपोर्ट जिले के आदिवासी घंसोर शेत्र के लगभक सतर गाउं के किसानों के शेत्र में परियापत मात्रा में पानी होने के बावजूद ना तो उन्हें पीने के लिए पानी मिल रहा है और ना ही खेतों में पानी पहुच पाया है पावर प्लान को पानी दिया जा सकता है तो नहर के माध्यम से इन्हें क्यों नहीं दिया जा रहा वही बाजपा सरकार के मंतियों ने लिफ्ट एरिगेशन से लेकर नल जल योजना की घोशना तो कर दी थी पर आज तक इनके गाउं में पीने का पानी नहीं पहुचा और ख किसानों ने बैठक की रूप रेका तयार कर ली है अब ये इस्थिती है हमारी कि हम खेती छोड़ करके बाहर मजदूरी करके हम अपने जीवनापन करेंगे हमारे बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे ये इस्थिती बन गई अगर सरकार हमको पानी दे देती है तो हम जो है खेती अच्छे तरीके से करेंगे हमारे अध्यम से सरकार से हमारी लडाई जारी रखें। असवासन बस देते हैं कि हम इस जगह में जो है नर्वदा का पानी लाके ये पूरे छेत्र को जो कि प्रसी प्रधान बनाएंगी। लेकिन ये सिर्फ घोचना बस बात हो जाती है। लेकिन आज तक किसी ने भी जो है इसको साकार रूप नहीं दिया है। अब हमने ये अंतिम फैसला लिया है कि हम सभी किसान जो है इस मां को जो है वो आंदोलन के रूप में जो है करेंगे। अब हमारा एक ही मुद्दा है कि हमको पानी चाहिए है और हमारी धरती माता प्यासी है और बहुत दिनों से हमारी किसान भाई ये संगर्स कर रहे हैं और अब ये संगर्स आगे। पानी के लिए ही सभी किसान भाईयों एकत्रित हुए है और हमेले पेरिकेसन से भी नरवदा जी का पानी हमारे खीतों तक पहुँचाए जाए यसी लड़ाई को लेकर के किसान संग यह बेठाए और यह सम्मेलन जारी है सुमबार को प्रदेश के श्रम मंत्री महिंदर सीह से सोधिया एसाई परिसर में स्थित्ट टीवी अस्पताल का दौरा करने पहुचे इस दोरान उन्होंने कहा कि जल्द ही प्रदेश में जितने भी अस्पताल है उनकी दशा सुधारी जाएगी सुमबार को प्रदेश के श्रम मंत्री महिंदर सीह से सोधिया एसाई परिसर में स्थित्ट टीवी अस्पताल का दौरा करने पहुचे इस दोरान उन्होंने कहा कि जल्द ही प्रदेश में जितने भी अस्पताल है उनकी दशा सुधारी जाएगी प्रदेश में जितने भी कर्मशारी बीमा अस्पताल बने हैं उनकी हालत काफी खसता है हाला कि कई बार केंदरवर राजिश शासन दौरा उन्हें सुधारने के लिए राशी आवंटित की जाती है परन्तू वह काफी कम रहती है कई बार अस्पताल में भरती मरीजों की शिकायत रहती है कि उन्हें परियाबत इलाज की सुधा मुहया नहीं कराई जाती जिसके चलते श्रम मंत्री ने टी बी अस्पताल का दौरा किया साथ ही यहां जितने भी भरती मरीज हैं उनसे चर्चा कर किस तरह इलाज चल रहा है इसके बारे में जानकारी ली और मरीजों को किस तरह का खाना उपलब्ध कराया जाता है उसकी गुनवत्ता के बारे में भी जानकारी ली वहीं पत्यक वार्ड में पहुचकर वहां का दोरा किया हाला कि वे अस्पताल की सुविधाओं से संतुस्ट नजर नहीं आए शोचालयों की सिती देखकर नाराज हुए और उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिये कि ततकाल वे शोचालयों की साफ सफाई और अन्नी वेवस्ताइं सोचारू रूप से उपलब्ध कराएं इस दोरान उन्होंने कहा कि जल्द ही जितने भी अस्पताल है उनकी दर्शा सुधारी जाएगी उनकी पेंशन का क्या होगा उनके रिटार्मेंट का क्या होगा उनके वेतन भत्तों का क्या होगा यह सारी दर्श्ती से रखते हुए हमने यह एक आइकन रखा था जाएगी अब तो हम नए सवेरा ला रहे हैं और नए सवेरा में जो हमने उसमें अपग्रेड किया है आदार को लिंक किया है और आईश्मान योजना को भी इसका समामेश करता है अगर ऐसी कोई शिकायत आपको आती है तो आप संग्यान में लाइए मैं खर में लिटाए इंदौर से आशी जादोन की रिपोर्ट कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद पहली बार जिला योजना समीती की बैठक में एक साथ शामिल हुए इस दोरान बड़ी संख्या में प्रशासनिक अधिकारी भी मौझूद थे बैठक के दोरान तीन मंत्रियों ने प्रशासनिक कारे की समिक्षा की आपको बता दे कि कमलना सरकार कॉंग्रेस राष्टी अध्यक्ष राहुल गांधी ने साफ इदायत दी है कि सभी मंत्री और विधायक अपने विपने शेत्र की जंता के बीच में रहेंगे और सरकारी कामों की समिक्षा करेंगे जिसका असर आज जिला योजा समीती की बैठक में भी देखने को मिला ठीक नी होगा पर भावनात्मत और वेचारिक में इस बात से सहमत हूँ कि शाशन होता है जंता के लिए उस वर्ग के लिए जिसके लिए हम काम करते हैं उसकी भावनाओं का ध्यान रखते हुए ये सरकार आगे बढ़ेगा इन दोर से आशीर जादोन की रिपोर्ट किये गए वादे नानी भाना टीचर्स पर लाठी चार्ज नोकरी के वादे स्टूडेंट्स को स्मार्ट फोन का वादा पूरा नकर ना शामिल होंगे सरकार आर्थिक संकट का रोना रो रही है पंजाब सरकार पर मार्च 2018 तक एक करोड 95,000 का लोन आउटस्टेंडिंग है हर महीने करीब 290 करोड ब्याज में ही चला जाता है तमाम तरह के कर्जों पर 2016 सत्रह में ही 4152 करोड ब्याज गया था सरकार के तीन बड़े विभाग PIDB, RDB और पूरा भारी कर्ज में डूबे हुए हैं माली वेतन आयों के सिफारिशें लागू करने के लिए सरकारी मुलाजिमों के वेतन के लिए भी करीब 2000 करोड रुपे चाहिए इस भी सरकार के लिए चैलेंज ये है कि 13% कमाई घट गई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की 15 वा 16 फरवरी को हुशंगाबाद वधार में होने वाली सभा की तैयारियों को लेकर दिल्ली में बैटक हुई इसमें तैहुआ की दोनों सभाओं में 20-20 विधान सभाओं से बूतस्तर से लेकर उपर तक के कारिकरताओं को शामिल किया जाएगा इस किसी भी सूरत में संख्या एक लाग से कम न हो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की 15 वह 16 वरवरी को हुशंगा वाद वधार में होने वाली सभा की तैयारियों के लिए दिल्ली में बैटक हुई इसमें तैय हुआ की दोनों सभाओं में 20-20 विधान सभाओं के बूतस्तर से लेकर उपर तक के कारिकरताओं को लाया जाए किसी भी सूरत में संख्या एक लाग से कम न हो पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राके सिहीं के निवास पर हुई बैठक में राश्टी संगठन महामंत्री रामलाल, पूर्व मुक्य मंत्री वर राश्टी उपाध्यक्ष शिवरास सिहीं चोहान, केंद्री मंत्री नरेंद्र सिहं तोमर, नेता प्रतिपक्ष गोपाल रामलाल ने कहा कि प्रधान मंत्री की सभा की तैयारियों में कमी न हो आपको बता दें कि हुशंगाबाद और धार दोनों संसद्य सीटों पर हाल ही के विधान समा चुनावों में भाजपा की सीटे ज्यादा रही इसलिए संख्या को लेकर भाजपा थोड़ी आश्वस्त है बैटक में लोगसभा चुनावों के कारिक्रमों को लेकर भी बात हुई रामलाल ने कहा कि हर कारिक्रम में यह प्रयास किया जाए कि कोई न कोई बढ़ानेता वहां रहे और संसदिय सीटों के चुनाव प्रभारियों के साथ भी सतत संपर्क रहे चार दिन से पढ़ रही कड़ाके की ठंच से सोमवार को भले ही राहत मिल गई हो लेकिन भोपाल समेथ प्रदेश के 29 शहरों में रात का तापमान 10 डिगरी से कम ही रहा भोपाल में दिन के तापमान में 2.9 और रात के तापमान में 2.6 डिगरी का अधाफा हुआ चार दिन से पढ़ रही कड़ाके की ठंच से सोमवार को भले ही राहत मिल गई हो लेकिन भोपाल समेथ प्रदेश के 29 शहरों में रात का तापमान 10 डिगरी से कम ही रहा भोपाल में दिन के तापमान में 2.9 और रात के तापमान में 2.6 डिगरी का अधाफा हुआ है मौसम वेग्यानिक पी के साहा ने बताया कि मंगलवार को हवा का रुख दक्षीनी हो सकता है इस वज़ा से दिन और रात के तापमान में और बढ़ोतरी होने का अनुमान है मौसम वेग्यानिक जीटी मिश्रा एवम उदर सरवटे ने बताया कि भोपाल में दिन का तापमान 26.3 डिगरी सेलसियस दर्च किया गया और रात का तापमान 9.6 डिगरी दर्च किया गया बढ़ोतरी के बावजूत यह सामाने से 3 डिगरी कम रहा सिर्फ इंदौर, खरगोन और नरसीपूर में ही यह 10 डिगरी से ज़्यादा रहा खजुराहों में सबसे ज़्यादा ठंड वहां रात का तापमान 4 डिगरी दर्च किया गया सांसर जोतिरादित सिंधिया को कॉंग्रेस का रास्टी महासाचीव बना जाने के साथ ही वस्तन यूपी के 40 लोकसवा सीटों की जिम्मेदारी सोपने के बाद मद्यप्रदेश कॉंग्रेस संगठन में एहम बदला होने जा रहा है सिंधिया की जगह कॉंग्रेस के वरिष्ट नीता और कारिकारी अध्यक्ष राम निवास रावत को चुनाव अभियान समीती के अध्यक्ष की महत्पूर्ण जिम्मेदारी सोपने की तैयारी की जा रही है सांसर जोतिरदित सिंधिया को कॉंग्रेस का राश्टी महासचीव बना जाने के साथ वस्टन यूपी की 40 लोगसबा सीटों की जिम्मेदारी सोपने की तैयारी की जा रही है इस बारे में सिंधिया ने सहमती दे दी है अब इस सम्मन्द में अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी आदेश चारी करेगी हाला कि यह नियुक्ती उपचारिक ही रहेगी इसकी वज़ा लोगसबा चुनाव में समन्वै समीती की कोई बड़ी जवाबदारी नहीं होती है कॉंग्रेस महासची जोतिरादित सिंधिया ने 15 फरवरी को दिल्ली में गुना शिवपूरी शेत्र के पदादी कारियों की बैठक बुलाई बैठक में चुनाव से संबंदित तैयारियों पर चर्चा होगी गोर दलब है कि सिंधिया इस शेत्र से सांसद हैं वे अपने संसदी शेत्र में लोगसबा चुनाव के लिए अभी से जमावट कर रहे हैं रावत गोरियर चंबल अंचल की विजयपूर सीट से पिछला विधान सभा चुनाव हार गए थे इससे पहले वे इसी सीट से पांच बार विधायक रहे हैं रावत को सिंधिया का विश्वस्त माना जाता है लोगसबा चुनाव के तैयारियों को देखते हुए फिलहाल कॉंग्रेस संगेठन में कोई बड़ा बदलाव प्रस्तावित नहीं है लेकिन विधान सभा चुनाव के पहले गठित कॉंग्रेस की संचालन कमेटी पूर्व की भाती कारे करती रहेगी समन्वाई के जिम्मोडारी संभाल रहे पूरो मुख्यमंतरी दिगविजय सिंन अपनी जवाबदारी देखते रहेंगे चारो कारेकारी अध्यक्ष की विवस्ता भी लागू रहेगी वरतमान में मुख्यमंतरी कमलनाथ के नेत्रतों में चारो कारेकारी अध्यक्ष जीतु पटवारी बाला बच्चन सुरेंद्र चौधरी राम निवास रावत काम देख रहे हैं। के आम चुनावों की तैयारी के लिए करीब 42 लोगसवा सीटों पर पार्टी की ताकत का अकलन करेंगी। आज और आगामी दो दिनों तक वह सुबह से राज तक पार्टी का रेले में अलग-अलग सीटों के कारेकरताओं से मलाकात करेंगी। हर एक लोगसवाश शेतर के लिए एक घंटे का समयता है। यूपी के चार दिन के दोरे का आगास करते हुए प्रियंका ने सोमवार को राहुल गांधी के साथ रोडशो किया था। माह सची और पूरवी यूपी प्रभारी बनने के बाद प्रियंका का यहाँ पहला दोरा भी है। प्रियंका से मिलने वालों में जिला अध्यक्ष और अस्थानी नेतर शामिल होंगे। एक सीट से करीब 15 कारेकरताओं का चैन किया गया है। प्रियंका गांधी की नेजी टीम में चाल लोग हैं वे इस मलाकात के नोच तयार करेंगे। कोई बदलाव नहीं किया। इसके बाद राजधानी में पैटरोल जहां 70.33 रुपे प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं डीजल 65 रुपे 62 पैसे प्रति लीटर मिल रहा है। इससे पहले सोमवार को दिल्ली में पैटरोल 5 पैसे महंगा हुआ था। वहीं डीजल के दाम 6 पैसे बढ़े थे। आपको बता दे कि पिछले कई दिनों से पैटरोल और डीजल के दामों में कटोती जारी थी। लेकिन शनिवार और रविवार को इन में कोई बदलाव नहीं हुआ। फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही लगातार खबरों के लिए आप देखते रहें एन टीवी टाइम्स। नमस्कार